एक कहावत आपने सुना होगा, दरिया तेरी अब खैर नहीं, बूंदों ने बगावत कर ली है, नादाना समझ बुजदिल इनको, लहरों ने बगावत कर ली है, हम परवाने हैं मौत समा, मरने से किसको खौफ यहाँ, रे तलवार तुझे झुकना होगा, गर्दन ने बगावत कर ली है। नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, 2 नवंबर को WCL nagpur क्षेत्र अंतर्गत गोंडेगांव खदान में एक ट्रक पलटी और वो ट्रक सपरा ट्रांसपोर्ट का था। ये ट्रक पलटी 4 नंबर यार्ड में, जहां से कोयला भरना मना है, वो इलीगल है क्योंकि स्टीम कोयला नहीं दे सकते। जब हमने इस चीज़ के जानकारी निकाली और इसके तह तक जब हम, हमने जाने की कोशिश की, तब हमें ये समझा कि CHP से इन्हें माल लेना चाहिए, कोयला लेना चाहिए, लेकिन CHP से कोयला ना ले, ना लेकर ये डायरेक्ट यार्ड से कोयला लेते हैं, 4 नंबर यार्ड से स्टॉक से कोयला ले-, लेते हैं और बिल CHP का निकलता है। यानी कि ऐसा बोल सकते हैं कि CHP के नाम पे WCL प्रशासन और सपरा ट्रांसपोर्ट जैसे ट्रांसपोर्टर को मिलकर ये लाखों की ठगी, लाखों का चूना WCL को लगा रहे हैं। दोस्तों, 2 तारीख को जब ये घटना हुई, वो ट्रक पलटी, तो उसमें पीछे जो ट्राला होता है उस ट्राला में 5 से 6 टन कोयला उसमें बचा हुआ था, उसको खाली नहीं किया गया और उसको बिना कांटा किए कांटा के बाजू से उसको चेक पोस्ट के बाहर लेकर जाया गया। और सबेरिया साहब ने जब सीसीटीवी में देखा तो उससे चेक पोस्ट के बाहर उस कोयले को खाली किया गया। क्या मैं ऐसा समझूं कि सपरा ट्रांसपोर्ट द्वारा कोयले की चोरी की जा रही थी, ट्रक पलट गई, हादसे हो गए, इस आड़ में क्या 5 से 7 टन या 5 से 6 टन कोयले की चोरी की जा रही थी? एक मार्केट में इसका वैल्यू देखें जो आज के रेट में बेचा जाता है तो एक अंदाज है कि 40 से 50 हज़ार का कोयला वो 5-7 टन होता है। क्या इस आड़ में 40 से 50 हज़ार रुपये का चूना लगाने का काम भी सपरा ट्रांसपोर्ट द्वारा किया जा रहा था? एक बड़ा सवाल है। अक्सर खदान में यदि जब कोयले की गाड़ियाँ निकलती है उस पर तिरपाल जिसको ढकते हैं ऊपर से तिरपाल से, अगर वो तिरपाल ना हो उसके लिए भी गाड़ी को ब्लैकलिस्ट कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ देखिए कि कोयले की चोरी की जा रही थी एक तरीके से, जिसे चेक पोस्ट के बाहर खाली कराया गया, अगर खाली ना कराया जाता तो शायद वो कोयला चोरी हो जाता वहाँ से। 5-7 टन यानी 40-50 हज़ार का माल तुरंत चोरी होता था, लेकिन इसके बावजूद वो गाड़ी ब्लैकलिस्ट नहीं होती है। वो गाड़ी अभी तक ब्लैकलिस्ट नहीं हुई है। इसका एक बड़ा कारण क्या हो सकता है, ये सोचने वाली बात है। इस पे सवाल उठते हैं कि आखिर क्यों सपरा ट्रांसपोर्ट के एक बड़ा ट्रांसपोर्टर है, अदानी के लिए काम करता है, क्या इसलिए उस ट्रांसपोर्टर के लिए क्या हर गलती माफ़ है?
क्या चार नंबर यार्ड से उस कोयला नहीं भरना चाहिए, वो वहाँ से ही भर सकता है? और ख़ास बात तो ये है कि उस दिन ड्यूटी पे हरदीप सिंह बेदी और नोडल ऑफिसर चंद्रशेखर यादव, ये दोनों उस दिन ड्यूटी में उपस्थित थे जिस दिन ये घटना हुई, यानी कि दो नवंबर की हम बात कर रहे हैं। जब मैं इसकी जानकारी निकाला तो मुझे ये पता चला कि हरदीप सिंह बेदी और सपरा ये दोनों क्लासमेट हैं, बचपन के दोस्त हैं और इसलिए इनके रहते हुए सपरा ट्रांसपोर्ट का कार्य अदानी के लिए हो या फिर किसी भी जगह के लिए हो, खास करके ये हरदीप सिंह बेदी इस पे ध्यान देते हैं और गाड़ियां भरवाते हैं और उसको फर्स्ट प्रायोरिटी के साथ काम करते हैं। यानी कि ड्यूटी के साथ साथ ये रिश्तेदारी निभाने में भी कोई कसर हरदीप सिंह बेदी नहीं छोड़ रहे हैं। और चंद्रशेखर यादव जी से जब हमने इस चीज़ पे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं इस पर कोई भी बात करने नहीं चाहता हूँ, मैं कुछ भी बोल नहीं सकता हूँ, मुझे इस पर छोड़ दीजिए। यानी कि गलतियों पे कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन गलती करने के लिए सब तैयार हैं। जब हादसे हुए उसके दो दिन के बाद उसके अगले दिन रात में चार नंबर यार्ड से कोयला देने का काम शुरू हो चुका था। ये खबर मिलते ही हमने जब मैनेजर लोगों से बातचीत करने की कोशिश की तो उसे तुरंत बंद कर दिया गया और दूसरी जगह से यानी कि CHP से देने का कार्य शुरू कर दिया गया। इलीगल कार्य कब तक करेंगे, एक बड़ा सवाल WCL और ख़ास करके गोंडेगांव खदान पे जरूर उठ रहा है। दोस्तों, इसमें सबसे एक अहम जानकारी आपको बताऊं कि जो गोंडेगांव खदान से जो कोयला निकलती है उसकी ग्रेड होता है। जो कोल यहाँ से निकलती है वो एक माना जाए तो एक अंदाज है कि जी नाइन, जी टेन या जी ट्वेल्व तक एक ग्रेड निकलता है। लेकिन जो अदानी से पेमेंट वेकोली को यानी कि WCL को किया जाता है, उसमें जो जानकारी मिली है, पिछले महीने के एक पत्र आया है जिस लेटर में वेकोली को पैसा काट कर मिला है, यानी कि ग्रेड कम ग्रेड का पैसा मिला है, यानी कि 15-16 ग्रेड का मिला और यहाँ से कोयला जो जाता है 10 से 12 ग्रेड का जाता है और वहाँ जाने के बाद ग्रेड कम क्यों हो जाता है, कैसे हो जाता है, ये एक बड़ा सवाल है कि आखिर इस तरीके का कैसे और कब तक चलता रहेगा। यानी कि सपरा ट्रांसपोर्ट की एक एक जानकारी मैं आप तक लेकर आऊँगा, ये तो सिर्फ शुरुआत है। अभी अहम मुद्दे, अहम जानकारियाँ कई हैं जो मेरे पास है और मैं आप तक लेकर आते रहूँगा। लीडर्स का सेटलमेंट हुआ, ऐसे भी सूत्र से खबर आई और इसलिए सपरा ट्रांसपोर्ट का हिम्मत इतना बढ़ा कि रात में भी हादसे होने के दूसरे दिन के दूसरे दिन रात में चार नंबर यार्ड से पुनः कार्य शुरू कर दिया गया, जो कि इलीगल है। यानी कि इसमें किसी न किसी बड़े लीडर का हाथ माना जा रहा है। लीडर पे भरोसा करना एक आम जनता की सबसे बड़ी मूर्खता होती है। वो सामने दिखाते हैं कि हम अच्छे हैं, सच्चे हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है। अक्सर सब ऐसे नहीं होते हैं, सब सच्चे नहीं होते हैं। और उन लीडरों के लिए सिर्फ इतना ही कहना है कि नज़र नहीं है नज़ारों की बात करते हैं, अब ज़मीं पे चांद सितारों की बात करते हैं, और हाथ जोड़ के बस्ती को लूटने वाले भरी सभा में सुधारों की बात करते हैं। अहम जानकारियाँ इस संबंधित हम लेकर आएंगे और कई पर्दाफाश, कई पोल हम खोलेंगे, दिखाएंगे। बाकी पत्रकारों को प्रेशराइज किया गया या फिर क्या किया गया जिसकी वजह से खबरें आने बंद हो गए, लेकिन सच दिखाए बिना छुपाए INBCN news पे आप मेरे साथ देखते रहें, बने रहें। आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।